नमस्कार, मैं R K Saxena, mastermind coaching Rewa, Madhya Pradesh. और आज आपकी तारीख है 17 दिसंबर 2023। तो जी हाँ, mppsc का आज प्री एग्जाम था आपका, और मॉर्निंग में था 10 से 12 बजे तक। तो हमारे हाथ में फर्स्ट पेपर है और इसी पेपर के आधार पर आपकी जो है मेरिट लिस्ट डिसाइड होती है। सेकंड पेपर सिर्फ क्वालिफाइड है आपका। यदि आप जनरल या ईडब्ल्यूएस हैं तो आपको 40 क्वेश्चन सही करने हैं उस पेपर में क्वालिफाइड होने के लिए। यदि आप S T, S C, O B C हैं तो आपको केवल 30 क्वेश्चन करने हैं। तो ये फर्स्ट पेपर है, इसी के आधार पर हम जो है वो, अ, मेंस एग्जाम के लिए, अ, क्वालिफाई करते हैं, मेन एग्जाम हम दे पाते हैं। और इस वीडियो में मैं पूरी तरह से सतर्कता से आपको आंसर बताने जा रहा हूँ। साथ में आपको जल्दी ही कट ऑफ भी बताऊंगा कि कितने नंबर तक आप जो है वो इस एग्ज़ाम को क्रॉस कर सकते हैं या क्रैक कर सकते हैं, तो ये भी बताऊंगा। कुछ तुक्के कैसे लगते हैं, पेपर का लेवल क्या था, किस तरह से बच्चों के पेपर रहे, क्योंकि मैंने आज काफ़ी बच्चों से बातचीत की है और हर तरह के बच्चे थे हमारे पास, अच्छे तेज़ बच्चे जो काफ़ी पढ़े हुए थे वो भी हमसे मिले और कमज़ोर बच्चे भी मिले। तो उस पर भी मैं जल्द ही वीडियो डालूंगा आपको। तो यदि आप नए हैं और इस तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़े हुए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए, फर्स्ट पेपर है, इसमें आपके 100 क्वेश्चन हैं। चलिए हम देखते हैं पहला। तो पहला क्वेश्चन आपका है, साइबर सुरक्षा में एक फायरवॉल का क्या उद्देश्य है? तो इसका आंसर आपका बी है, एक नेटवर्क की अनधिकृत पहुंच को अवरुद्ध करना। चलिए क्वेश्चन नंबर 2, ये हमारी सीरीज बी है। अ, आप यदि एक क्वेश्चन मिला लेते हैं तो फिर आपका पूरा पेपर जो है वो अगले क्वेश्चन से मिलता चला जाएगा। तो आप ये क्वेश्चन ढूंढ लीजिए, पहला वाला क्वेश्चन, और इसके बाद आप पलटते जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो पूरा पेपर आपको जो है, भले ये आपकी बी सीरीज है, कोई भी सीरीज हो आपकी, उसको पहला क्वेश्चन ये हमारा साइबर सुरक्षा वाला ढूंढ लें, उसके बाद पूरा पेपर आपको एक तरफ से मिलता चला जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर क्वेश्चन है, कुछ टेक्निकल क्वेश्चन है आपका ये। फ्लिपकार्ट, अलीबाबा और अमेजॉन है ना, किसके उदाहरण है? तो ये आपका है C number, B to C, C number answer आपका। फिर क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, देखिए ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा साइबर हमले का एक प्रकार है जिसमें उपयोगकर्ता को संवेदनशील सूचना को जाहिर करने के लिए छल करना शामिल है? तो वो है आपका फिशिंग हमला, ए नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका चौथा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल नहीं है? तो ये आपका एमपी ऑनलाइन ये नहीं है। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, ई कॉमर्स की निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है? तो चौबीस आब्लिक सेवन कार्य करने की क्षमता। फिर हम देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट कनेक्शन का एक प्रकार है जो टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करता है? तो आपका D S L A number आपका आंसर है। चलिए हम पन्ना पलटते हैं। फिर आपका क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है ये, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा रिसीवर संदेश के स्रोत के द्वारा प्रयोग किए गए संकेतों की व्याख्या करती करता है, तो आपका बी संकेतन, बी नंबर। फिर दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग किया गया था? तो वह वो है आपका ट्रांजिस्टर। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो आपका याहू, ये वेब ब्राउजर नहीं है आपका। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, चैट सीपीटी का विकास किसके द्वारा किया गया? तो open A I, B number answer आपका टेंथ का। फिर चलते हैं अगला, ये अभी सब टेक्निकल क्वेश्चन थे आपका। हाँ, ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है सुमेलित करने के लिए। तो इसमें चार आपके स्थान हैं, संस्थान हैं आपके ये, और कहाँ पे स्थित है उसको सम्मिलित करना है। तो पहला आपका आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान संस्थान नैनीताल उत्तराखंड में आपका है, सही है ये। रक्षा प्रबंध महाविद्यालय सिकंदराबाद, ये भी सही है आपका। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान मुंबई, तो ये सही सुमेलित नहीं है, जबकि ये कहाँ पे है आपका? मैसूर में है, कर्नाटक मैसूर में है आपका। और भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु कर्नाटक, तो ये भी आपका सुमेलित है, तो इसका आंसर आपका सी होगा। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र का पद्म विभूषण 2023 प्रदान किया गया? थोड़ा कठिन क्वेश्चन है क्योंकि भारी मात्रा में कई व्यक्तियों को सम्मानित किए जाते हैं, तो इनका दिमाग में रखना काफ़ी मुश्किल होता है। और इसका बारहवां नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर है श्रीनिवास वर्धन, है ना, श्रीनिवास वर्धन, कठिन क्वेश्चन है आपका ये। चलिए अगला चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक 2020, जी हाँ टोक्यो में ओलंपिक हुए थे आपके, जापान का नगर है टोक्यो, वहाँ पे 2020 में ओलंपिक हुए थे और उसमें जो भारतीय महिला हॉकी टीम गई थी, तो उसमें से पूछा गया है कि कौन सी खिलाड़ी इसमें शामिल थी, है ना। तो ये तीनों खिलाड़ी शामिल थी आपकी, सुशीला चानू, मोनिका और वंदना कटारिया। तो इस प्रकार से आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। और इसका एक एग्जाम में कप्तान ने पूछा गया है, इस टीम का कप्तान कौन था, तो रानी रामपाल, रानी रामपाल। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है आपका। चलिए अगला देखते हैं, Amateur kabaddi federation of India A K F I का मुख्यालय कहाँ पे है? तो आपका ये जयपुर राजस्थान जिले में है, अब वो राजस्थान राज्य में है आपका ये, तो ये सही आंसर है आपका। फिर आपका ये भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, पहले इसका राजीव गांधी पुरस्कार नाम से पुरस्कार हुआ करता था ये, तो 2022 का किसको दिया गया है? करंट अफेयर्स पे है ये, सिंपल क्वेश्चन है, आपने करंट अफेयर्स पढ़ा होगा तो आपसे बन गया होगा ये। तो ये दिया गया है आपके शरद कमल को, डी नंबर शरद कमल को। चलिए पन्ना पलटते हैं। अगला क्वेश्चन आपका 16 नंबर क्वेश्चन है आपका, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बन गया होगा आप लोगों से। भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच किस देश के साथ और किस वर्ष खेला? तो थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहा है आपको ये, लेकिन इस तरह से बी नंबर और सी डी नंबर में कंफ्यूजन हो रहा है। तो ऐसे लड़के जो जैसे ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो तुक्का अच्छा माना सकता है। तुक्का के लिए देखें आप कि दो बार में दो विकल्पों में इंग्लैंड आ रहा, तो इसमें से एक सही होगा। तो यदि आपको तुक्का लगाना तो ऐसे में आप तुक्का बी और सी में डी में लगा सकते हैं, लेकिन यदि आपको मालूम है तो इंग्लैंड है इसका आंसर 1974 में। अगला देखते हैं हम आपका 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में कब शुरुआत हुई इसकी? तो 2015 से मनाया जा रहा है आपका ये, 2015 में शुरू कर दिया गया था। 2015 में पहला आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। चलिए अगला देखते हैं, सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2023, तो ये भारत के जो रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर जनरल हैं शक्ति दास, उनको जो है वो दिया गया। तो इसका आंसर आपका भारत है। फिर प्रथम भारतीय महिला सैनिक इकाई डाइवर कौन है? ये आपका करंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आपका बी है, मंजू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस उद्योगपति को भारत का इस्पात पुरस्कार जाता है? सरल क्वेश्चन है आपका, ये बन गया होगा जमशेद जी टाटा। जमशेद जी टाटा, वो जमशेद जे ईरानी है ना, जमशेद जे ईरानी, इनका हाल में निधन भी हुआ है, इसी कारण से ये चर्चा में भी रहे आपके ये। चलिए अगला पन्ना पलटते हैं आपका। अगला क्वेश्चन आपका ये है, भीमा नायक का संबंध किस रियासत से है? तो ये बड़वानी से जुड़े हुए हैं, बड़वानी, जी हाँ, मध्य प्रदेश का एक जिला है आपका ये। फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26, जनजातीय नेता सीताराम कंबर और रघुनाथ सिंह मंडलोई ये भिलाला अंग्रेज विरोधी क्रांति में कब शामिल हुए थे? तो ये आपका है अठारह सौ संतावन, जी हाँ, अठारह सौ संतावन प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो है उसमें शामिल हुए थे ये। और आगे चलते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, सागर के आंचलिक क्षेत्रों में दीपावली के अवसर पर कौन सा लोक नृत्य प्रचलित है? थोड़ा कठिन क्वेश्चन है, आम क्वेश्चन नहीं है ये, गैर परंपरागत क्वेश्चन है थोड़ा सा। तो इसका आंसर आपका है मौनी नृत्य, ए नंबर मौनी नृत्य जो आपका बुंदेलखंड के आंतरिक क्षेत्रों में जो है वो दीपावली के अवसर पर किया जाता है। चलिए अगला देखते हैं। एक पुस्तक है आपकी रामचंद्रिका, सरल क्वेश्चन है, केशव दास, आपने पढ़ा भी होगा, बन भी गया होगा आपसे। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन में निवाड़ी जिले का की थोना लोहारी गोलीकांड की घटना कब घटित हुई? थोड़ा डाउट में है, लेकिन जहां तक हमारा अनुमान है इसका आंसर आपका जो है वो सी है, तो उसको आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, थोड़ा सर्च कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाल कृष्ण शर्मा, जी हाँ, बाल कृष्ण शर्मा नवीन ने दो काव्य प्राणपण और आत्मोत्सर्ग, है ना, ये किस पर लिखे हैं? तो ये आपके गणेश शंकर विद्यार्थी। अगला क्वेश्चन है आपका, ग्रीन मफलर किस प्रदूषण से संबंधित है? तो इसका आंसर आपका सी है, ध्वनि प्रदूषण। सिंपल क्वेश्चन है, बन गया होगा आपसे। फिर आपका पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह निम्न में से उच्च पोषण स्तर पर लाने से कम होता है, इसे निम्नलिखित द्वारा समझा जा सकता है। तो आपका ये ऊष्मागतिकी का जो सेकंड नियम है उसमें समझा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आप तैंतीस नंबर, आस्टियो आस्टियोक्लास्ट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो हड्डी का टूटना। सिंपल क्वेश्चन है, जो साइंस पढ़े होंगे, जिन्होंने खासतौर से बायो पढ़ा होगा, तो उनसे ये क्वेश्चन आपका जो है वो बन गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि 2024 को अंतर्राष्ट्रीय क्रेमेलिड वर्ष जो है वो किसने घोषित किया है? तो इस तरह क्वेश्चन आते रहे एग्जाम में आपने आपके। तो ये करंट अफेयर्स पे क्वेश्चन है आपका, ये पेपरों में था भी ये। तो यूएन यूनाइटेड नेशंस, या इसको हिंदी बोलेंगे तो संयुक्त राष्ट्र संघ। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कृषि पद्धतियों का सही क्रम है? ये बन गया होगा, हर व्यक्ति से बन गया होगा। एक कॉन्सेप्ट क्वेश्चन है आपका ये कि पहले मिट्टी तैयार करेंगे, फिर बुआई करेंगे, बुआई के बाद पौधों की जो है वो सिंचाई होगी, और सिंचाई के बाद जब पौधे फसल तैयार हो जाएगी तो फिर क्या होगा, कटाई होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का विश्व स्तर पर स्वीकृत राष्ट्रीय हॉट स्पॉट नहीं है? तो आपका नारो हिल्स नहीं है, बाकी तीनों आपके हिमालय, सुंडालैंड है, पश्चिमी घाट है, तीनों आपके ये हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, कौन सा भारत सरकार का राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम नहीं है? राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम नहीं है, तो आपका डी नंबर है राष्ट्रीय मौखिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, मुख संबंधी बीमारियों से संबंधित है, मुख संबंधी बीमारियों को दूर करना इसका टारगेट है आपका। फिर आपका निम्नलिखित में से कौन सा सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है? तो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र। फिर अगला क्वेश्चन है आपका कि कौन सा जैव निम्नीकरण प्रदूषक नहीं है? तो आपका है कीटनाशक, ये नहीं है। फिर अगला चलते हैं, सूर्य के व्यापक अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा इसरो का हाल का वैज्ञानिक मिशन है? करंट अफेयर्स पे क्वेश्चन है, बन गया होगा आपसे, Aditya L L one, Aditya L one. अगला क्वेश्चन देखते हैं, अब यहाँ थोड़ा क्वेश्चन सरल हो रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा महाराष्ट्र में गणेशोत्सव प्रारंभ किया गया था? तो लाला बाल गंगाधर तिलक, ये आपका आंसर है। वैसे अगर बेसिक रूप से जानकारी जो मिलती है कि जीजाबाई जो आपकी शिवाजी की माताजी थी, उन्होंने इसको सर्वप्रथम शुरू किया था। लेकिन चर्चा में ये है कि इसका आंसर डी होगा, कोई विवाद नहीं है। राष्ट्रीय आंदोलन के प्रथम चरण में कांग्रेस निम्न में से कौन सी मांग नहीं रखी? तो ये थोड़ा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है, इसको अगर आपसे बन भी नहीं रहा तब भी आप विकल्प के आधार पर इसको लगा सकते हैं। इसका आंसर है आपका डी, न्यायपालिका एवं कार्यपालिका का एकीकरण। तो एकीकरण नहीं होना चाहिए। इस कॉन्सेप्ट पे आप अगर रखते हैं अपना कॉन्सेप्ट तो आप ये आंसर बन गया होगा आपसे। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रथम बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया गया? तो एक यूनिवर्सिटी का छात्र था आपका ये चौधरी रहमत अली, इसने जो है पहली बार पाकिस्तान शब्द जो है वो दिया है। अगला है कि आपका नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कब किया या भारत पर आक्रमण कब किया? तो ये क्वेश्चन सिंपल है, परंपरागत क्वेश्चन है आपका, बन गया होगा उन्नीस सौ उनतालीस में। फिर आगे देखते हैं कि जो आपके चंद्रगुप्त सेकंड थे आपके, तो इन्होंने शकों को पराजित किया था और इस उपलक्ष्य में इन्होंने जो है वो किस धातु के सिक्के जारी किए थे? तो आपका आंसर सही है चांदी के। जी हाँ, चांदी के। यद्यपि स्वर्ण की मुद्राएं भी उन्होंने जारी की थी, लेकिन सबसे अधिक स्वर्ण शुद्ध मुद्राएं जो है वो कुषाण वंश ने जारी की थी। चलिए अगला देखते हैं, लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा प्रेस स्वतंत्रता प्रदान की गई, तो इसका आंसर आपका है 1835। बैठे आपकी प्रेस स्वतंत्रता का जनक या दाता जो है किसे कहा जाता है? मेटकॉफ को कहा जाता है। लेकिन कई सही क्वेश्चन है आपका ये। फिर ये थोड़ा सा क्वेश्चन कठिन है, इस तरह के हम नहीं पढ़ाई करते हैं कि निम्नलिखित में से कितनी रियासतें 15 फरवरी 1948 को सौराष्ट्र संघ में मिलाई गई थी? तो इसका आंसर आपका 222 है। फिर अगला चलते हैं, तो 1948 में बुंदेलखंड एवं बघेलखंड को मिला करके कौन सा प्रदेश बनाया गया था? तो ये खासतौर से जो रीवा वाले हैं उनसे बन गया होगा विंध्य प्रदेश। और अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपका जो है 50 नंबर, तो किस समय किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम एवं गर्म दल में विभाजित हो गई? तो सूरत अधिवेशन में 1907 में हुआ था। ये सरल क्वेश्चन है, सबसे बन गया होगा। इसका सेकंड पार्ट भी मैं जल्दी बनाने वाला हूँ, उसको भी आप जरूर देखिए। वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए मैं सेकंड पार्ट भी आपका इक्यावन से लेकर के हंड्रेड क्वेश्चन तक अभी बना रहा हूँ, उसको आप प्ले लिस्ट में जा करके देख सकते हैं। धन्यवाद।